हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें मेरे channel technical beauty health channel को और घंटी वाले बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। जिन लोगों के हाथ पैर झुनझुनाहट के कारण सुन्न हो जाते हैं, वे इस वीडियो को ज़रूर देखें, नहीं तो हो सकती है देर। हमने कई लोगों के मुंह से सुना है कि लोगों को हाथों और पैरों में झुनझुनाहट होती है, साथ ही उनके हाथ पैर भी सुन्न हो जाते हैं। बता दें कि झुनझुनाहट होकर सुन्न होने वाली बीमारी बेहद खतरनाक है। इस बीमारी को कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको भयंकर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जब भी आपको इस तरह की परेशानी हो तो तुरंत चिकित्सक से संपर्क लेना चाहिए। यह अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन इसकी वजह से कई सारी परेशानियां हो सकती हैं। इस तरह का होना शरीर में पोषक तत्वों की कमी होने का संकेत है, इसलिए अपने खाने में इस तरह की चीज़ों का समावेश करना चाहिए जिससे पोषक तत्वों की कमी पूरी हो सके। इसके लिए नियमित खाने में मैग्नीशियम से भरपूर सब्जियां और फलों का सेवन करना चाहिए। साथ ही हरी पत्तेदार सब्जियां, सूखे मेवे, अलसी के बीज, काजू के बीज, जौ का दलिया, पनीर, ठंडे पानी की मछलियां, सोयाबीन, चॉकलेट जैसी चीज़ों के सेवन से बहुत फायदा होता है। दोस्तों, इसी के साथ नियमित रूप से अपनी दिनचर्या में व्यायाम को शामिल करें। साथ ही इस व्यायाम अधिक करें जिससे पैरों के कसरत अधिक हो सके। लगातार ऐसा करने से आपको इस परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा और आप एक अच्छा जीवन व्यतीत करने लगेंगे। इस बीमारी के होने पर हमारे शरीर में खून ब्लॉक होने लगता है, कई सारी नसें अवरुद्ध हो जाती हैं, जिसकी वजह से हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं। अगर यह समस्या लगातार बनी रहती है तो बिना देरी किए चिकित्सक से सलाह लेनी चाहिए।